डिम्पल यादव अपनी खूबसूरती, सरल स्वभाव से हमेशा लोगों के बीच बनी रहती हैं। लेकिन हम आपको एक बार फिर उनका एक वीडियो दिखाएँगे, जिसकी वजह से आप भी झूम उठेंगे। बता दें, साल 2009 में लोकसभा उपचुनाव के दौरान डिम्पल यादव ने राजनीति में कदम रखा। 2017 के विधानसभा चुनाव के दौरान डिम्पल यादव किसी मज़बूत राजनेता की तरह उभर कर सामने आए। डिम्पल यादव की जनसभाओं को देखकर कई राजनीतिक विशेषज्ञों का मानना है कि उनकी राजनीतिक क्षमताओं के बारे में शायद अखिलेश भी अनजान थे, इसलिए डिम्पल यादव को पार्टी कैंपेन के लिए प्रवक्ता पहले चरण की वोटिंग पूरी होने के बाद बनाया गया। कई एक्सपर्ट्स का मानना है कि डिम्पल यादव युवा और महिला वोटरों को आकर्षित करने में कामयाब है। डिम्पल यादव जनसभाओं में अपनी हाजिर जवाबी की खूब चर्चे की वजह से लोगों में बनी रहती हैं। डिम्पल यादव का सोशल मीडिया पर एक वीडियो काफ़ी दिनों से वायरल हो रहा है, जो उनके फैंस के बीच में आज भी ट्रेंड कर रहा है। ये वीडियो शिवपाल यादव के बेटे आदित्य यादव की संगीत सेरेमनी का था, जिसमें डिम्पल यादव जमकर ठुमके लगाती नज़र आई। सेरेमनी में चिट्टियाँ कलाइयाँ गाने पर किए गए डांस को लेकर डिम्पल यादव काफ़ी सुर्खियों में रही। उस दौरान उन्होंने यादव परिवार के अन्य सदस्यों को भी डीजे पर थिरकने को मजबूर कर डाला। इस बीच अखिलेश यादव भी तूने मारी एंट्री गाने पर डांस किया, लोगों ने काफ़ी एंजॉय किया। उस दौरान भी और आज भी ये वीडियो सोशल मीडिया पर इतना ज़्यादा छाया है कि लोग उसे बार बार देखने को मजबूर हो जाते हैं। मुलायम सिंह के भतीजे और शिवपाल यादव के बेटे आदित्य यादव की शादी राजलक्ष्मी के साथ हुई। मुख्यमंत्री अखिलेश यादव की पत्नी डिम्पल यादव जब गाने की धुन पर नाची तो सब देखते ही रहे। डिम्पल डीजे पर बज रहे गाने चिटिया कलाइयां पर जमकर नाचती दिखी। शादी के दौरान शायद डिम्पल को पहली बार इस तरह देखा गया। डिम्पल सबके बीच में डांस करती दिखी। ये वीडियो आज भी सोशल मीडिया पर धूम मचा रहा है। वीडियो में पत्नी डिम्पल के साथ अखिलेश भी कदम से कदम मिलाते, नाचते गाते नज़र आए।